बारत के जिगरी दोस्त रूस से बड़ी खबर है यहाँ प्रधान मंत्रे दिमित्री मेध्विदेव ने अपनी पूरी क्याबिनेट के साथ इस्तीफा दे दिया है रूस की न्यूज एजिंसी के मुताबिक राश्टप्रती पुतिन ने मेध्विदेव को शुक्रिया कहा है और इसने मौजूदा सरकार ने इस्तीफा दे दिया मेध्विदेव को सुरक्षा परिशत का धिक्ष बना दिया गया है वो साल 2012 से रूस के प्रधान मंत्री है और राश्प्रती बलत मिर्पुतिन के करीब रहकर काम करते रहे हैं वो 2008 से 2012 तक रूस के राश्प्रती थे अपने भाशन के दौरान राश्प्रती ने सम्विधान में संशोधन का प्रस्ताव रखा इसमें क्याबनिट की शक्ती विस्तार का प्रस्ताव रखा गया है माना जारा कि पुतिन ने खुद को सत्ता में बनाये रखने के लिए ये प्रस्ताव रखा है जिससे अगर वो प रूस के राश्प्रती वलाद्मिर पुतिन ने देश की संसत को प्रधान मंत्री और अन्य प्रमुक पदों के लिए व्यक्तियों को चुनने की शक्ति देने का प्रस्ताव रखा है इसे रूशी सम्मिधाने बड़े बदलाव के तौर पर देखा जा रहा है कुछ लोग इसे की राजनेतिक भविश्य के संकेत के तौर पर देख रहे हैं। मन्जूरी दियेगराने के बाद राश्परती इनके नियुक्ती करने के लिए बाध्य होंगे। वो लोगप्रिये हैं, महीं कई अन्य लोगों को लगता है कि बहुत लंबे समय से सत्ता में हैं और अब उन्हें हट जाना चाहिए। सरसट साल के पुतिन प्रधान मंत्री और राश्परती के तौर पर 1999 से रूस की सत्ता पर काबिश हैं। राश्परती के तौर पर उनका चौथा कारेकाल 2024 में खत्म होगा। वर्तमान सम्विधान के अनुसार कोई भी राश्परता लगातार दो से अधिक बार राश्परती नहीं बन सकता।